Hello guys, welcome to my channel Gursehaj coaching classes. I hope guys travel. Guys बहुत सारे बच्चों की इंक्वायरीज आ रही थी एग्जामिनेशन फॉर्म के रिगार्डिंग कि मैम हमने जून में एग्जाम देने हैं, हमारे एग्जामिनेशन फॉर्म की फ़ीस कब जाएगी। तो गाइस पोर्टल ओपन हो चुका है। ये देखिए, आपने क्या करना है, इसकी सभी इन्फॉर्मेशन चेक करने के लिए अपने मोबाइल में कोई भी अपने ब्राउज़र ओपन करना है। लाइक मैं गूगल पे गई हूँ और वहाँ पर आपने सर्च करना है IGNOU Examination Form. जब आप सर्च करोगे उसके बाद आपके पास फर्स्ट ये वेबसाइट आएगी। इस पर क्या करना है, आपने क्लिक करना है। जब आप क्लिक करोगे तो आपके पास ये जो फुल इसकी इन्फॉर्मेशन है उसका जो पेज है ओपन हो जाएगा। अभी इसको मैं करती हूँ क्लोज। ये देखिए, ये आपके पास फुल पेज आ चुका है गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग। और ये देखिए एक इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ है, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि इसकी जो लास्ट डेट है वो पाँच अप्रैल है। पाँच अप्रैल 2023 तक आप अपनी जो एग्जामिनेशन फॉर्म फीस फिल कर सकते हो without any late fees. But guys मेरा कहना ये है कि अगर पोर्टल अभी ओपन हो चुका तो आप अभी से अपना जो फॉर्म है वो फिल कर सकते हो, अपने मोबाइल पे ही फिल कर सकते हो। और प्लीज़ आप जल्दी से फॉर्म फिल कर दीजिए, क्योंकि बाद में जो सीट्स होती हैं, जैसे आपका जो भी रीजनिंग सेंटर है उसके अकॉर्डिंग जो भी सीट्स होती है वो बुक हो जाती है और फिर आपको कहीं सीट नहीं मिलती और आपको बहुत दूर जाके एग्ज़ाम देने पड़ते हैं। तो आप अभी मेरी ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ आज या कल प्लीज़ ये अपने जो फॉर्म है वो सबमिट कर दीजिए, एग्जामिनेशन फॉर्म के फीस सबमिट कर दीजिए। और इसके रिगार्डिंग गाइस, जैसे जो मेरी ऑडियंस रहती है वो dece की रहती है। dece के पहले तीन एग्ज़ाम होते थे, DEC one, DEC two and DEC three. But इसमें अभी चेंजेस है, वो क्या चेंजेस है वो भी वीडियो के लास्ट तक मैं आपको बताऊंगी, वीडियो के लास्ट तक बने रहना। और ये भी बताऊंगी कि आपने अपनी जो फीस है वो कैसे सबमिट करनी है। तो ये देखिए गाइस, इन्होंने सभी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, आप इसको अच्छे से रीड कर सकते हो। जब पोर्टल ओपन करोगे तो अच्छे से रीड करना। इसके बाद गाइस मैं मेन आपको बताती हूँ कि आपने अपना जो फीस है वो कैसे सबमिट करनी है और आपने क्या करना है। इसके लास्ट पे बिल्कुल आ जाना है और यहाँ पे आपने क्या करना है, यहाँ पे टिक करना है। ये देखिए यहाँ पे इन्होंने बताया भी, जितने भी इन्होंने टर्म और कंडीशन बताई है आपने अच्छे से रीड कर लिया। और यहाँ पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद आपने इसमें टू आपको शो किए हुए बटन्स। ये देखिए, एक तो प्रोसीड का कि नेक्स्ट हम स्टेप करेंगे, सेकंड जो बटन है वो है आपका चेक स्टेटस। जब आपने फुल फीस फिल कर दी उसके बाद आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हो यहाँ पे अपनी इन्फॉर्मेशन फिल करके। फर्स्ट अभी अभी तो हमने मीनिंग सबमिट करनी है तो हम फर्स्ट पे क्लिक करेंगे, proceed to fill online examination. तो उसके बाद हमने ओके कर दिया। वेट गाइस, जब आप ओके करोगे तो आपके पास ये जो डैशबोर्ड है ये आ जाएगा, ये आपके पास पोर्टल आ जाएगा। यहाँ पे आपने अपना क्या करना है, एनरोलमेंट नंबर फिल करना है, अपना प्रोग्राम फिल करना है और उसके बाद आपका जो भी रीजनिंग सेंटर है वो फिल करना है। फर्स्टली देखिए, जैसे मैंने जो प्रोग्राम है, हम हमारी जो मोस्टली ऑडियंस रहती है वो dece की रहती है। तो यहाँ पे मैं सिंपल dece select करती हूँ। अभी हमें मिला नहीं है, थोड़ा सा वेट कीजिए, सर्च कर रही हूँ। अभी हमने dece select करना है।
अगर आपका IGNOU से कोई भी अदर कोर्स फिल आपने किया हुआ है तो आप वो भी फिल करना है। ये देखिए dece मिल गया, तो यहाँ पे आपने ये सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपका रीजनिंग सेंटर, जैसे मोस्टली जो मेरी तरफ की ऑडियंस रहती है वो खन्ना की रहती है, तो यहाँ पे मैं क्या करती हूँ, खन्ना सबमिट करती हूँ। ये देखिए खन्ना हमने सबमिट कर दिया। उसके बाद आपने क्या करना है, यो ये इसमें कैप्चा दिया हुआ है, हमने ये फिल करना है, capital Q capital F capital X capital G और उसके बाद थ्री, ये हमने ओके कर दिया। अभी उसके बाद देखिए इनरोलमेंट नंबर, यहाँ पे आपने कोई भी अपना जो जो आपका इनरोलमेंट नंबर है वो फिल कर देना है। अभी मेरे पास जो इनरोलमेंट नंबर है वो मैं फिल कर देती हूँ, two one zero five eight five one five two five, या मैंने ये फिल कर दिया। तो आपने अपना अपना करना है, ठीक है, और उसके बाद सबमिट कर देना है। जब आप सबमिट करोगे तो आपके पास ये डैशबोर्ड आ जाएगा, ये देखिए। और यहाँ पे देखिए आपने क्या करना है गाइस, पहले आपका ये सभी इन्फॉर्मेशन आ गई। उसके बाद आपने क्या करना है, एग्जामिनेशन सेंटर आपने यहाँ पे फिल करना है। जो भी आप एग्जामिनेशन सेंटर यहाँ पे एग्जाम देना चाहते हो अपने अकॉर्डिंग लोकेशन के अकॉर्डिंग आपने फिल करना है। उसके बाद जितनी भी इन्होंने इन्फॉर्मेशन मांगी है, date of birth, email ID, सब कुछ आपने फिल करना है, अपना मोबाइल नंबर वगैरह सब फिल करना है। अभी लेटेस्ट अपडेट कि बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे कि मैम लेटेस्ट अपडेट क्या आई है, हमने एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करना है, पता चला है लेटेस्ट अपडेट आई है। तो इसमें क्या करना है गाइस, देखिए जो dece के स्टूडेंट्स रहते हैं उनके तीन एग्ज़ाम होते हैं। जैसे मैंने पहले आपको बताया, एक तो आपका जो रहेगा dece रहेगा, D sorry D E C E one रहेगा एक तो, ठीक है। दूसरा आपका टू रहेगा dece टू, तीसरा रहेगा आपका D E C E three. ये तो आपके तीन एग्ज़ाम हो गए। बट इसके अलावा आपका अभी प्रोजेक्ट वर्क का भी आपको फिल करना है। ये देखिए मैं आपको सिलेक्ट करके बता रही हूँ, यहाँ पे जो ऑप्शन इन्होंने बताई है यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पे देखिए जब आप सिलेक्ट करोगे तो इन्होंने बताया है D E C E one English और Hindi. जैसे जो मेरी ऑडियंस रहती है वो इंग्लिश और Hindi की रहती है। इफ़ अगर आपने तमिल में भी फिल किया है तो आप ये चीज़ क्या यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपका Hindi और इंग्लिश मीडियम है तो आपने ये चीज़ सेलेक्ट करनी है। तो ये देखिए फर्स्ट हम सेलेक्ट करते हैं तो हमने सेलेक्ट कर दिया। उसके बाद आपने क्या करना है, dece टू सेलेक्ट करना है, ये dece टू कर दिया। उसके बाद आपने क्या करना है, dece थ्री करना है, तो dece थ्री भी हमने सेलेक्ट कर दिया। उसके बाद फोर लास्ट पे देखिए ये ऑप्शन उन्होंने अभी न्यू प्रोवाइड की है D E C E four project work की, तो ये भी आपने सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे भी आपको सेलेक्ट करना है और आपके ये फोर जो एग्ज़ाम है वो होंगे। और dece फोर में क्या आएगा इसकी भी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि लेटेस्ट कोई भी अपडेट आएगी तो हम आपको चैनल पे बता देंगे भी आपको कैसे कैसे अपने एग्ज़ाम कंडक्ट करनी है। और मान के चलो जो भी आपकी एग्जामिनेशन फॉर्म की फ़ीस कितनी है, पर एग्ज़ाम 200 फीस रहती है और आपकी अभी 4 है तो आपकी टोटल 800 फीस होगी। 800 फीस आप ऑनलाइन सबमिट कर सकते हो, क्योंकि जब आप इस यहाँ पे सिलेक्ट करके उसके बाद आप ये इंफॉर्मेशन फिल कर दोगे और उसके बाद सबमिट करोगे, सबमिट करने के बाद जो भी ऑप्शंस आएंगी तो उसके अकॉर्डिंग आपने अपनी जो फीस है वो कटिंग करानी है। और इसके बिना गाइज एक चीज़ ये है, ये भी ध्यान रखना है, जैसे आपने ये फर्स्ट ईयर 4 फिल कर दिए, DECE 4 तक फिल कर दिए, उसके बाद इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि जो असाइनमेंट्स की, जैसे आपको भी पता है कि असाइनमेंट्स की जो लास्ट डेट है वो 31 मार्च है, उससे पहले पहले सभी बच्चे ऑलमोस्ट सबमिट कर देंगे। तो यहाँ पे आपको यस क्लिक कर देना है, उसके बाद आपने क्या है सबमिट कर देना है। जब आप सबमिट करोगे तो आपकी जो पेमेंट के ऑप्शंस आएंगी, पेमेंट के ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो भी आप फ़ोन पे यूज़ करते हो, पेटीएम यूज़ करते हो या गूगल पे यूज़ करते हो, उससे आपको पेमेंट कटिंग करवानी है। जब आप पेमेंट कट कर दोगे तो सक्सेसफुली आपका जो मीनिंग एग्जामिनेशन फॉर्म है वो फिल हो जाएगा। जब आपका एग्जामिनेशन फॉर्म फिल हो जाएगा उसका जब गाइज आप फीस फिल कर दोगे तो आपका जो मोबाइल नंबर आप फिल किया होगा वहाँ पे भी आपको मैसेज आ जाएगा, अदरवाइज़ आप स्क्रीनशॉट लेके भी रख सकते हो। और उसके बाद गाइज जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, अभी मैं आपको बैक लेके चलती हूँ, बिल्कुल स्टार्टिंग में यहाँ पे आपने ओके कर देना है। अभी गाइज जब आपने सब कुछ ओके कर दिया उसके बाद देखिए यहाँ पे इन्होंने ऑप्शन बताई है चेक स्टेटस, ठीक है। तो यहाँ पे इसको मैं लॉग आउट कर रही हूँ, या चेक स्टेटस, स्टेटस पे आपने क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। जब आप क्लिक करोगे तो आपका अपना enrolment number, date of birth आपने फिल कर देनी है और सबमिट कर देना है। और सबमिट करने के बाद आपका जो भी स्टेटस रहेगा आपको शो हो जाएगा। और इन्होंने एक पंच लाइन बताई है, ये देखिए, enter follow to search after 72 hours of submission of your examination form, ठीक है। जो भी आपने डिटेल्स चेक करनी है, ये ना हो कि आपने अभी फॉर्म सबमिट किया या 1 आवर ही हुआ आपने सबमिट किया और आप डिटेल्स चेक करते हो। 72 आवर्स के बाद अपना जो डिटेल्स है वो आप चेक कर सकते हो। यहाँ पे सबमिट करने के बाद आपको इतना टाइम क्या है वेट करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपका जो स्टेटस है वो आपको शो होगा। तो ये चीज़ें इसके अकॉर्डिंग जैसे आप मैंने आपको वीडियोस में बताया है, इसके अकॉर्डिंग आप अपने एग्जामिनेशन फॉर्म की फ़ीस सबमिट कर दीजिए, जल्दी ही जल्दी कर दीजिए, ताकि आपको अपने अकॉर्डिंग जो भी आपकी नियर लोकेशन है उसके अकॉर्डिंग आपको जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर है वो मिल पाए। इसके साथ गाइज अगर आपने अभी तक अपना जो प्रोजेक्ट सबमिट नहीं किया, क्योंकि आपको पता है कि DECE 4 का अभी जो प्रोजेक्ट है वो सबमिट होना बाकी है और असाइनमेंट्स आपने सबमिट कर दिया, फिर असाइनमेंट्स की भी अगर आपको सॉलिड पीडीएफ चाहिए वो भी हम प्रोवाइड करते हैं, प्रोजेक्ट वर्क की भी हम सॉलिड पीडीएफ प्रोवाइड करते हैं। इफ़ अगर आपने ऑनलाइन सबमिट करवाना है, आपने अभी तक कुछ भी स्टार्ट नहीं किया प्रोजेक्ट वर्क का, मोस्ट इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके लिए कि अगर आपने प्रोजेक्ट वर्क का अभी तक कुछ भी स्टार्ट नहीं किया तो आप मेरे से कंटेक्ट कीजिए, मुझे व्हाट्सएप मैसेज कीजिए, हम आपका जो प्रोजेक्ट है वो ऑनलाइन सबमिट कर देंगे। उसके आ, क्या क्या हमको जो जो आपको मीनिंग चाहिए होगा हमें, जैसे आई कार्ड हो गया, आपके पासपोर्ट साइज फोटो होगी या फिर अदर थिंग्स जो भी हमें नीड रहेगी सबमिट करने के लिए वो हम आपको बाय व्हाट्सएप के अकॉर्डिंग बता देंगे। तो आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हो। जो नंबर रहेगा मेरा वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आपको स्क्रीन पे भी शो हो जाएगा। तो गाइस देखिए, वीडियो अगर हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Okay guys, bye bye.